नमस्कार, मैं नीता शर्मा एक और नई रेसिपी के साथ आज मैं लेकर के आई हूँ मूली के पत्ते की रेसिपी। तो सबसे पहले क्या करना है आपको कि मूली के जो पत्ते होते हैं तो उन्हें अच्छे से धो लीजिए और साथ में जो मूली होती है उसको भी अच्छे से धो लीजिए। तो मूली के पत्ते में हम क्या करेंगे, पानी ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक डाल करके धोइएगा। जब भी आप हरी सब्जियाँ बनाएँ तो थोड़ा सा पानी में नमक ज़रूर डाल करके धोएँ ताकि उसमें जो भी गंदगी रहती है वो अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो बस देखिए इस तरह से हमने मूली के पत्ते को अच्छे से धो लिया है, उन्हें हम पानी से बढ़िया से धोने के बाद में हमने तोड़ भी लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, काट लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसको हम बारीक नहीं काटेंगे, बस जिस तरह से हम सब्ज़ी बनाने के लिए काटते हैं बस उसी तरह से इन पत्तों को हम काट लेंगे बारीक बारीक। सर्दियों के मौसम में बाज़ार में मूली हमें भरपूर मात्रा में मिल जाती है, लेकिन बरसात में जो मूली आती है तो उसके जो पत्ते हैं बहुत सॉफ्ट रहते हैं और सर्दियों के मौसम में क्या है ना, बड़ी वाली मूली आने लगती है तो उसके पत्ते थोड़े टाइट हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने पत्तों को तोड़ करके ले लिया है। अगर आप इस रेसिपी को बरसात के मौसम में बनाएं तो आप ऐसे भी पत्तों को काट सकते हो, उसमें डंडी मत निकालिए, आप ऐसे भी इसको बना करके खा सकते हो। तो बस एक हम मूली और ले लेते हैं। तो मूली लेने के बाद में हम मूली को अच्छे से छील लेंगे। यहाँ मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं। अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करें। अगर वीडियो में कुछ कमियाँ हैं तो उसे भी बताया करें ताकि मुझे भी उस कमियों को सुधारने का मौका मिले। तो इस तरह से छीलने के बाद में अब एक किसनी ले लेंगे और किसनी से मूली को कस कर लेते हैं। तो मूली को हम किसनी से ही कस करेंगे, याद रखिए मिक्सर जार में डाल करके इसको पीसिएगा नहीं, क्योंकि मूली पीसने के बाद में उसमें जो लिक्विड होता है होती है तो उसमें पानी छोड़ देगी, पानी छोड़ने के बाद में गीला हो जाएगा। तो आप इस तरह से किसनी से कसेंगे तो आप थोड़ा सा उसमें नमक मिला करके रख देंगे तो इसके बाद में वही कहना जो मूली के पत्ते और मूली है ना तो वो पानी छोड़ देती है, तो उसको हम निचोड़ करके ले लेंगे। अगर आप मिक्सर जार में इसको पीसेंगे तो वो निचोड़ने में बहुत दिक्कत आती है और गील वो मूली गीली हो जाती है। अब इसमें क्या करेंगे, पीसने के बाद में थोड़ा सा इसमें हम नमक मिला करके रख देते हैं बस पाँच से छः मिनट के लिए। छः मिनट तब तक हो रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे, इसका मसाला तैयार करते हैं। तो कढ़ाई को रख देते हैं चूल्हे पर, उसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच भर करके हम ऑयल। ऑयल डालने के बाद में थोड़ा सा गर्म होने लगे तो इसमें डाल देंगे एक चुटकी भर करके हम हींग। और हींग डालने के बाद में एक चम्मच डाल देते हैं इसमें हम जीरा। और जीरा डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे हम अजवाइन। तो याद रखिए अजवाइन डालना बिल्कुल मत भूलिए। हींग और अजवाइन से क्या है, जो मूली की रेसिपी बना रहे हैं वो थोड़ी पाचक हो जाएगी है। तो इसलिए हमें कई लोगों को क्या होता है गैस बनने लगती है, तो इसलिए हम थोड़ी सी हींग और अजवाइन डाल करके बनाएंगे तो ये पाचक रहेगी। अब उसमें डाल देते हैं हम थोड़ा सा लहसुन। लहसुन की कलियाँ ऑप्शनल है, अगर आप लहसुन पसंद ना करते हो तो इसको स्किप भी कर सकते हो।
अब थोड़ी सी डाल देते हैं हरी मिर्च काट करके। अब अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिए हरी मिर्ची को, जितना तीखा पसंद करते हो उतनी आप हरी मिर्च काट करके डाल सकते हो। अब इनको अच्छे से हम भून लेंगे। भूनने के बाद में हम अदरक को थोड़ा सा कस करके डालेंगे इसमें। तरह से आप किसनी छोटी वाली आती है उसको ले लीजिए, आप इसको या फिर अदरक को आप कूट कर भी डाल सकते हो। बस किसनी से थोड़ा सा से हम कस कर देंगे। बस देखिए अब अदरक को कस करने के बाद में अब सबको हम अच्छे से भून लेंगे। अब ये अच्छे से भून चुके हैं, तब इसमें हम डाल देते हैं बारीक काट करके प्याज। तो एक मैंने यहाँ पे बड़ा प्याज काट करके रख लिया था, तो उसको भी इसमें डाल देंगे। और प्याज को हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस इस तरह से पारदर्शी हो जाए ना, ट्रांसपेरेंट टाइप की, तो बस उसमें बस इतनी होने के बाद में अब इसमें डाल देती है थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हम लाल मिर्च पाउडर। ये मसाले अभी हम इसलिए डाल रहे हैं कि उनका जो कच्चापन रहता है तो ये भी भुन जाएगा तो अच्छा लगेगा। तो बस इन्हीं इसके साथ में ही इसको हम डाल देंगे। अब ले लेते हैं हम मूली। जो मैंने मूली को कस करके रखा था तो उसमें क्या है ना, जो पानी नमक डाल के रखा था उसमें पानी भी छोड़ दिया है। अब इसको हम अच्छे से हाथों से निचोड़ करके ले लेंगे। तो आप देख पा रहे हो, देखिए इसमें से पानी निकल रहा है। तो हाथों को दबाते हुए अच्छे से इसे हम निचोड़ लेंगे और निचोड़ करके इसको हम उसमें डाल देंगे प्याज में। तो बस दोनों हाथों से दबा करके मैंने इसको अच्छे से निचोड़ लिया है। अब इसमें डाल देते हैं, देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब जो प्याज है उसमें हम इसको डाल देंगे। तो मूली को भी हम अच्छे से थोड़ा भून लेंगे। अब इस तरह से डालने के बाद में अब हम तो अच्छे से चम्मच से चलाएंगे और मूली को भी भून लेंगे। तो आपको वीडियो को अच्छा लगता हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूला करें और मुझे कमेंट करके तो आप ज़रूर ही बताया करें। तो फिर हम आपके लिए अच्छे अच्छे से वीडियो लेकर के आते रहेंगे। और अगर आपको कोई भी रेसिपी पसंद हो, जैसे आपको कोई रेसिपी मन हो तो मुझे कमेंट करके बताया करें, मैं कोशिश करूँगी उस रेसिपी को आपके लिए बनाने के लिए। तो बस इस तरह से हमने मूली को भी डाल दिया इसमें। अब मूली को डालने के बाद में अच्छे से इसे मिला लेते हैं और बस दो से तीन मिनट तक इसको भून लेंगे, क्योंकि अभी हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं तो उसमें भी मूली हमारी पक जाएगी, तो बहुत ज़्यादा कच्ची नहीं, बस इस तरह से हम अच्छे से इसको मिला लेंगे ताकि जो पत्ते हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। अब बस इसको भूनने के बाद में इस एक साइड रख देते हैं और ठंडा होने के बाद में इसको एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। तो बस देखिए इस बर्तन में हम उसको निकाल लेते हैं, अभी गर्म है तो थोड़ी देर में ये ठंडी हो जाएगी। तो बस तो निकालने के बाद में अब इसमें हम बाकी की चीज़ें और ऐड करेंगे। ये अच्छे से ठंडा हो गया है तो अब इसमें हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो इसमें डाल देते हैं एक कटोरी भर करके गेहूं का आटा और चौथाई कटोरी डाल देंगे इसमें हम सूजी, और उसी जितनी हमने सूजी डाली है उतनी ही डाल देंगे इसमें हम बेसन। तो इन सबको डालने के बाद में अब इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच भर करके भुनी हुई सौंफ, जिसको मैंने भून के और पीस के रखा था।
अब इस डालने के बाद में थोड़ा सा इसमें डाल देंगे भुना हुआ जीरा, अमचूर पाउडर और साथ ही डाल देते हैं इसमें हम गरम मसाला। तो गरम मसाला बहुत कम मात्रा में डालेंगे। अब अमचूर पाउडर डालने के बाद में थोड़ा सा मिलाएँगे इसमें हम गरम, बस इतना सा ही गरम मसाला हमें इसमें मिलाना है, क्योंकि बाकी जो हमने चीज़ें डाली हैं अगर गरम मसाला हम ज़्यादा डाल देंगे तो और चीज़ों का ये स्वाद कम कर देगा, तो इसलिए मुझे गरम मसाला थोड़ा सा ही डालना है। अब इसमें डाल देते हैं हम नमक। तो याद रखिए नमक हमने पहले भी पत्तों में डाल चुके हैं मूली को कसते समय, तो इसलिए नमक की मात्रा थोड़ी सी कम डालें। काट करके हरी धनिया डाल देते हैं। अब थोड़ा सा मिला देंगे इसमें हम ऑयल। बहुत ज़्यादा हमें ऑयल नहीं डालना है, क्योंकि पहले भी जो हमने प्याज के साथ में मूली के पत्तों को भुना था उसमें भी मैंने थोड़ा सा तेल डाला था, इसलिए बस थोड़ा सा हम ऑयल डाल देंगे। अच्छे से इसे हम हाथों से मिला देते हैं। तो अभी इसमें पानी बिल्कुल मत डालिएगा, पहले बस इसी तरह से सूखा सूखा करके इसको हम हाथों से अच्छे से मिला देंगे, क्योंकि अगर अब अभी हम पानी डाल देंगे तो आटा क्या है ना गीला हो जाएगा, तो पराठा बनाने में बहुत दिक्कत आएगी। तो बस अब इसे अच्छे से मिलाने के बाद में अब ले लेते हैं हम पानी। तो मैं पानी वही लूँगी जो मैंने मूली के पत्ते में पानी को डाल मतलब नमक को डाला था, तो नमक ने जो पानी छोड़ दिया था बस उसी पानी को यहाँ पे हम ले लेंगे। तो बस थोड़ा थोड़ा सा करके इसमें हम पानी को मिलाते जाएँगे और हाथों से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। बस थोड़ा थोड़ा करके मिलाइएगा, एकदम पानी नहीं डालना, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। बस इस तरह से मिलाने के बाद में आटे को हम अच्छे से सेट कर लेंगे। अब देखिए मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है, बस कटोरी में जितना लिया था उतना ही पानी इसमें पड़ा है। अब इसको हाथों से मैश करके हम अच्छे से गूँथ लेंगे। तो गूँथने के बाद में अब इसको हम इस साइड रख देते हैं बस पाँच छः मिनट के लिए, क्योंकि उसमें जो हमने सूजी डाली है ना, तो सूजी को थोड़ा सा फूलने देते हैं। तो फूलने के बाद में अच्छे से आटा सेट हो जाएगा। तो बस इसको हम एक साइड रख देंगे ढक करके। अब ढकने के बाद हम देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब आटा हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको हाथों से थोड़ा सा हम और मैश कर लेंगे। बस देखिए इस तरह से हमें आटे को मारना है, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है। तो याद रखिए आटा मारते समय बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा पानी एकदम मात्रा में मत डालिएगा, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। अब उस चकले पे हम थोड़ा सा डाल देते हैं सूखा आटा। आटा डालने के बाद में जिस आकार में आप पराठा को बनाना चाहते हो उस आकार में आप लोई को ले लीजिए। आप थोड़ा बड़ा या छोटा जैसा भी आप पसंद करते हो उस आकार में आप लोई को ले लीजिए। हाथों में थोड़ा सा लोई को इस तरह से गोल गोल कर लेंगे और सूखा आटा और ले लेंगे प्लेट में और उसमें हम इस तरह से इसको डिप कर लेंगे। और एक बार इसको हम अच्छे से इस तरह से डिप करके और धीमे धीमे से बेलन से इसको बेल लेंगे। अच्छे से बेल, जिस आकार में आप पसंद करते हो, अगर आप चाहें तो आप इसको थोड़ा सा चौखुट वाला जो पराठा होता है उसको भी बना सकते हो या फिर आप गोल बना सकते हो। आपको जिस तरह से पसंद हो उस तरह से आप पराठा को बस बेल लीजिए। अब मैंने तो यहाँ पे बस गोल गोल पराठे बना करके बेला है। तो बस इस तरह से सारे पराठों को हम बेल करके एक साथ में रख लेंगे। कभी क्या होता है कि दो तीन लोग पराठा खाने के लिए बैठ जाती हैं तो एक एक से हम बनाएंगे तो ज़्यादा समय लगता है। तो बस पराठों को इस तरह से लोई बना करके और बेल करके एक प्लेट में एक साथ रख लीजिए और धीमे धीमे से इसको हम सेकते जाएंगे। तो बस इस तरह से गोल गोल पराठा बेलने के बाद में मैंने लगभग दो से चार पराठे बेल करके रख लिए हैं।
अब हम क्या करेंगे कि तवे पर डाल देते हैं थोड़ा सा तेल और उसमें तेल डाल करके इसको हम सेक लेंगे। तो बस देखिए चीज़ों का हमें ध्यान रखना है और हमारे पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। तो जैसे हमें नमक की मात्रा का ध्यान रखना है कि उसमें बहुत ज़्यादा ना डाल दें, क्योंकि पहले भी नमक डाल चुके हैं। और दूसरा, आटा गूँथते समय आप पानी की मात्रा को ध्यान से डालिएगा, एकदम गीला मत करिएगा, नहीं तो बेलने में बहुत दिक्कत आएगी। और तीसरा है कि गैस धीमी कर कर के ही पराठों को सेकें तो करिए करारे करारे पराठे सेकेंगे। तो इस तरह से दोनों तरफ हमने अच्छे से तेल लगा करके पराठों को सेक लिया है। देख पा रहे हो आप कितने बढ़िया पराठे लग रहे हैं। तो बस अब इसको परोसिए, खाइए, एंजॉय कीजिए। सर्दियों के मौसम में आप सब तरह के पराठे बना सकते हो, गोभी के, आलू के, मूली के या मेथी के, आप जो पसंद करते हो उसको बनाइएगा। मेरी रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये रहे आपके मूली के पराठे, आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट बने हैं। बस इसी तरह से आपके भी बनेंगे। चलिए मिलती हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।